हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। कर्मचारियों, पेंशन्स और फैमिली पेंशन्स के लिए 18 महीने के DA एरियर्स, साथ ही साथ आपका जो तीन परसेंट महँगाई भत्ता जनवरी 2022 से बढ़ने वाला है वो, और इसके अलावा फ़िटमेंट फैक्टर में वृद्धि को लेकर, यानी फ़िटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी को लेकर मैं तीन बड़े अपडेट देने वाला हूँ। साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूँ कि आपकी ये सब अनाउंसमेंट कम होंगे या तीन परसेंट जो महँगाई भत्ता और महँगाई राहत है वो आपको कब अनाउंसमेंट होगा, कब तक मिलेगा, पूरे वीडियो को डिटेल में जानेंगे। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को जरूर प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को कंटिन्यू इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। सबसे पहले बात आपको मैं बता दूं, आपको जैसे सबको पता ही है कि आपको जो है इकतीस परसेंट महंगाई भत्ता और महंगाई राहत आप सभी को इस टाइम प्रोवाइड कराया जा रहा है, जिसमें तीन परसेंट की सीधी सीधी वृद्धि हो चुकी है। वो जो है श्रम ministry of labour and employment के एम्प्लॉयमेंट के श्रम और ब्यूरो की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया जाता है हर महीने की लास्ट वर्किंग डे को। उसके हिसाब से all India consumer price index का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग भी जो है आपके तीन परसेंट महंगाई भत्ते में आन में बढ़ोतरी हो चुकी है, जो कि आपको जनवरी 2022 से दिया जाना है। लेकिन अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हो चुका है, हो ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। इसी के चलते वो आपको आपकी मार्च महीने की सैलरी और पेंशन में नहीं मिलकर आएगा। मोस्टली हर साल मार्च महीने की सैलरी और पेंशन में यूजुअली बढ़कर आता था, लेकिन अभी फाइनली बढ़ के नहीं आ रहा है क्योंकि अभी तक अनाउंसमेंट नहीं की गई है। हालांकि प्रीवियस वीक्स में पहले कुछ हफ्तों में मीटिंग्स हुई कैबिनेट की, लेकिन उसमें DA का कोई भी जिक्र नहीं हुआ, DA को लेकर कोई भी डिस्कशन नहीं हुआ। अब DA को लेकर कोई डिस्कशन नहीं हुआ है तो अब फाइनली अब कर्मचारियों और पेंशनरों पेंशनर्स के मन में ये कि अब DA पर जो है कब अनाउंसमेंट होगा। तो मैं आपको बता दूं, अप्रैल महीने में पहले वीक में मोस्ट प्रोबेबली बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको अनाउंसमेंट देखने को मिल जाए, क्योंकि अप्रैल महीने में अगर इसकी अनाउंसमेंट होती है तो आपको जनवरी, फरवरी और मार्च तीन मंथ के आपको DA और डीआर का जो एरियर्स है वो भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा और अप्रैल महीने की सैलरी और पेंशन के साथ में इसको आपको ऐड जो ऐड होके आपको पेंशन और सैलरी में आपको देखने को मिलेगा। बात ये हो गई। अब बात करते हैं अठारह महीने DA एरियर्स की, तो कर्मचारियों और पेंशनर्स का जो संघ है, यानी कर्मचारियों और पेंशनर्स के जो यूनियंस और फेडरेशंस है, वो लगातार सरकार से इसके रिगार्डिंग बातचीत कर रहे हैं। हालांकि कुछ अभी पॉजिटिव इनपुट नहीं निकल कर, आउटपुट निकल कर नहीं आया है। जैसे ही कोई पॉजिटिव आउटपुट आएगा वो भी हम आपको बताएंगे। हालांकि जो कर्मचारी संघ है वो सरकार से कंटिन्यू रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सरकार जो है अठारह महीने का जो DA का एरियर्स है वो उनको प्रोवाइड कराए ताकि उनको राहत मिल सके, क्योंकि कर्मचारियों और पेंशनर्स का जो DA और डीआर है वो कोविड के टाइम पे, यानी जिस टाइम में सरकार ने इसको फ्रीज़ किया था उस टाइम इसको फ्रीज़ कर दिया था और एरियर्स भी प्रोवाइड नहीं कराया था। तो सरकार से कर्मचारियों और पेंशनर्स की रिक्वेस्ट है कि वो इसको रिलीज़ करें, चाहे वन टाइम सेटलमेंट रिलीज़ करे या दो से तीन किस्तों में इसको प्रोवाइड कराए, जिससे कर्मचारियों और पेंशनर्स को जो है आगे आने वाले दिनों में इसमें बहुत सारे दिनों में, आगे आने वाले दिनों में बहुत सारी अपडेट्स निकल कर आएंगे, वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। अब बात कर लेते हैं इसके अलावा आठवें वेतन आयोग की। तो मीडिया में ये भी खबरें आ रही थी कि सरकार जो है आठवें वेतन आयोग को लेकर कोई ना कोई अपडेट निकल कर आएगी, लेकिन मैं बता दूँ अभी आठवां वेतन आयोग 2026 से पहले किसी भी सिचुएशन में नहीं आ सकता है, क्योंकि 10 साल वैसे भी लगते हैं और अभी जो है सरकार आठवें वेतन आयोग के लेकर इसके बारे में बहुत ज़्यादा सोच भी नहीं रही होगी, क्योंकि सातवें वेतन आयोग से ही अभी बहुत सारी चीज़ें इसमें आनी बाकी हैं एच आर ए वगैरह के रिगार्डिंग, तो वो पहले अपडेट होंगे, इसके बाद ही आठवें वेतन आयोग से निकलकर कोई बड़ी अपडेट आ पाएगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा, शेयर सभी के साथ करेगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.